हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का Technical मंच के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। तो HSSC की लेटेस्ट अपडेट आप सभी के लिए यही है कि जो ITI INSTRUCTOR की जो वैकेंसीज है, आप सभी को पता है ITI INSTRUCTOR की जितने भी वैकेंसीज है, जिसके अंदर लगभग 97 कैटेगरी बता रहे हैं, 97 कैटेगरी में अभी तक क्या है, सिर्फ 10 कैटेगरी का जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर किया गया है, 87 कैटेगरी का रिजल्ट अभी तक बाकी है। तो आखिर ये जो 87 कैटेगरी है इनका रिजल्ट कब डिक्लेयर होगा और क्या ये जो IT INSTRUCTOR की भर्ती है क्या ये चुनावी मुद्दा बन सकती है? क्योंकि आप सभी को पता है कि चुनाव के टाइम क्या है, कुछ जो वैकेंसीज है निकालते हैं और उनका रिजल्ट डिक्लेयर करते हैं, तो ये आप सभी को पता ही है। और इस IT INSTRUCTOR vacancies के अंदर भी क्या है, क्वालिफिकेशन का जो मुद्दा सबसे बड़ा बना हुआ है, इस पर भी हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट हमारा यही है कि आईटीआई जो इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी है इसमें क्वालिफिकेशन का जो मुद्दा है वो कैसे बना हुआ है। जैसे आप सभी को पता था कि एलम वैकेंसीज के अंदर क्या है, जो क्वालिफिकेशन का मुद्दा चल रहा है, रेडियोग्राफर के अंदर चल रहा था, अलग-अलग काफ़ी वैकेंसीज के अंदर क्या है क्वालिफिकेशन का मुद्दा जो चल रहा है, ये सबसे बड़ी जो नाकामी मानते हैं वो HSSC की सबसे बड़ी नाकामी है, क्योंकि वो एडवर्टाइजमेंट के अंदर जो क्लियर करते हैं उस बेस पे फॉर्म जो फिल करते हैं, तो अलग-अलग फॉर्म फिल भी कर सकते हैं बच्चे, जैसे कि उनकी अगर क्वालिफिकेशन नहीं मैच कर रही फिर भी फॉर्म फिल कर लेते हैं और उसके बाद डॉक्यूमेंट भी चेक करवा लेते हैं, लेकिन क्लियर नहीं कर पाए भी। ये हमें क्या है, जैसे कि आप सभी को पता है ITI INSTRUCTOR के अंदर, मान लीजिए IT INSTRUCTOR के अंदर आप सभी को पता है एक इलेक्ट्रीशियन की पोस्ट है, उसके अंदर इलेक्ट्रीशियन की पोस्ट है। अब इलेक्ट्रीशियन की पोस्ट के अंदर काफ़ी डाउट ये आ रहा है कि कुछ एक कैंडिडेट उसके अंदर इलेक्ट्रॉनिक्स के भी है, इलेक्ट्रॉनिक्स के भी कुछ एक कैंडिडेट है, उसके अंदर इलेक्ट्रो मैकेनिक के भी कुछ कैंडिडेट है, तो उन्होंने भी क्या है इसके अंदर जो है वो फॉर्म फिल कर रखा है, अप्लाई कर रखा है और क्वालिफाई एग्जाम भी क्वालिफाई है उन सभी का। तो इसका सबसे बड़ा मुद्दा बना हुआ है, क्या इलेक्ट्रॉनिक्स वालों को भी यहाँ पर इलेक्ट्रीशियन के लिए एलिजिबल करेंगे, ये भी बहुत ही बड़ा मुद्दा बना हुआ है। तो इसलिए क्या है क्वालिफिकेशन का जो मुद्दा है वो IT INSTRUCTOR की वैकेंसी है उस पर भी छाया हुआ है, तो अभी तक ये क्लियर नहीं हो पाया। रिजल्ट की बात करें, आपको मैं दिखाता हूँ कल का नोटिफिकेशन कंप्लीट जो भी है, ये कल के न्यूज़पेपर की कटिंग है, आप सभी ने पढ़ ली होगी। यहाँ पर ITI INSTRUCTOR के अंदर सीधा लिखा हुआ देखिए, आईटीआई के सतानवे कैटेगरी के लगभग 3200 पद हैं, 3200 पदों में से 10 कैटेगरी के लगभग 300 पदों का परिणाम घोषित कर दिया गया है। यानी कि सतानवे में से सिर्फ दस कैटेगरी के जो है वो रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। तो 87 तो बचती है अभी तक, 87 के पता नहीं कब डिक्लेयर होंगे। यहाँ पर यह भी लिखा हुआ है, उन्होंने बताया कि चूंकि ज्वाइनिंग पर अदालत की रोक है, अगर मान लीजिए 300 पदों का जो परिणाम घोषित कर दिया गया लेकिन इनको ज्वाइनिंग नहीं हो पाएगी, अदालत पर इसका भी रोक चल रही है, इसीलिए आयोग की शेष पदों के परिणाम घोषित करने की योजना नहीं है। ये देखिए सबसे बड़ी बात कि जितने भी 87 जो कैटेगरी बची हुई है, इनका रिजल्ट अभी तक घोषित करने का कोई भी इनका क्या है प्लान नहीं है। कुछ अन्य पदों के परिणाम लंबित है। तो आप सभी को यहाँ पर जो है वो दैनिक सवेरा जो न्यूज़पेपर की ये जो कटिंग है आप सभी ने पता होगा, देख भी लिया होगा, आप सभी ने पढ़ ली होगी। तो इसके लिए भी क्या है बच्चों जितने भी कैंडिडेट जो बनते हैं आईटी इंस्ट्रक्टर के, उनको आवाज़ उठानी चाहिए, एकजुट होना चाहिए। तो आप सभी साथियों से जो भी आईटीआई इंस्ट्रक्टर के जो संबंधित है उनसे यही रिक्वेस्ट रहेगी कि एक स्पेशल कोई ना कोई एक ग्रुप बनाए, उस ग्रुप के अंदर क्या है जितने भी आईटी इंस्ट्रक्टर के जो उम्मीदवार है वो ज्वाइन करें उस ग्रुप को, और फिर क्या है एक अच्छी तरह से क्या है निर्णय ले और वहाँ पर क्या है जो पंचकूला है या फिर जो भी मंत्री वगैरह है उनसे मिलने के बाद क्या है जो अपने जो मांग है रिजल्ट की वो मांग रखी जाए कि आखिर ये जो रिजल्ट है वो कब डिक्लेयर होगा। इतने सालों से वेट कर रहे हैं आईटी इंस्ट्रक्टर के, आप सभी को पता है कि दो साल लगभग क्या है, दो साल से प्लस ही इस भर्ती पर क्या है कोर्ट केस चलता रहा, और लास्ट में जो कोर्ट केस का कुछ ना कुछ सुनवाई हुई उसके बाद ये लगा भी हाँ अब तो रास्ता साफ हो गया, अब रिजल्ट डिक्लेयर हो सकता है, लेकिन अभी भी कोई रास्ता साफ नहीं है। तो ये जो क्वालिफिकेशन का मुद्दा भी बना हुआ है इसके अंदर और ज्वाइनिंग का भी मुद्दा आप सभी देख रहे हो, यहाँ पर लिखा हुआ है, स्पष्ट दे रखा है। तो सभी युवा साथियों को, जितने भी युवा साथी हैं उनको एकजुट होना पड़ेगा और एकजुट होकर अपनी जो ये लड़ाई है वो लड़नी पड़ेगी। तो चलिए यही आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जो भी आईटी इंस्ट्रक्टर के जो उम्मीदवार है, या तो आप टेलीग्राम जो ग्रुप ज्वाइन कर लें, टेलीग्राम ग्रुप अपना H S S C L M nine ये टेलीग्राम ग्रुप है, इस ग्रुप को आप ज्वाइन करके कोई पर्सनली मैसेज भेज सकते हैं, ठीक है। या फिर आप क्या है आईटी इंस्ट्रक्टर के नाम से अलग से टेलीग्राम ग्रुप बना के उसका आप लिंक जो है वो कमेंट सेक्शन में सेंड कर दें, ताकि सभी जितने भी उम्मीदवार हैं आईटी इंस्ट्रक्टर के उन तक पहुंच पाए और जो ये मांग है रिजल्ट की वो सारे इकट्ठे होकर एकजुट होकर वो मांग को उठाएं, तब मांग सुनी जाएगी, अकेले किसी से कुछ नहीं होने वाला है इसके अंदर। तो यही आप सभी के लिए अपडेट थी। मिलते हैं next. Thank you very much.